हर लड़की हर महिला की बस यही खायष होते हैं कि उसके बाल लंबी गणे मौटी हों, जड़से मजबूत हों, हेरफॉल बिलकुल भी ना हो, बस उसके लहला हैते खूब सुवा चमखदार बालो है, अगर मैं आप से करेंगे हो, खुबसूरा चमर्दा लंबे घने मोटे हो सकते हैं बस आपको अपने तेल में बस यह चोटी सी चीज मिला कर लगानी है अब जो भी ऐल यूज करते बस उस ऐल में इस छोटी सी चीज को मिला कर लगा लिजिए आपके बालों का जहना बिलकुल रुख जाएगा बस एक वार सकते हमें और दो दोशth बेदी नहीं होना है ने पावरस हों मिलाकर लगाना है दस से बारा बुंद आप इसके मिला लीजी और इससे बाल जो लंबे घने मोटे होगे आपको धहला रहे जाएंगे तो आपको वीडियो का इन तक देखने हैं बिलकुल भी इसकीप नहीं करेना है आपको लेना है coconut oil ठीक है coconut oil जो होता है वो बालों को नरिश करता है बालों को लंबा घना मोटा करता है नारियल का तिल जो होता है इसे पोशकततों काफी सारी होते हैं पोशकततों से भरपूर होता है नारियल तिल में कई ऐसे गुड़ होते हैं जो कि बालों की सारी समस्या को दूर कर सकता है नाईल का तिल बालों को मॉस्ट्राइज करता है मुलाहिम और शायनी करता है अगर इसे सही तरीके से लगा जाए तो बालों को परयापत पोशन भी मिलता है बाल लंबे घने मोटी होते हैं जड़ से मजबूत होती है हेता है ही और फॉल कंट्रोल होता है एक जो डिये लेना है वह कैस्टर ओयल को पुराने जमाने से के जाए दाधी नानी के पुराने टाम से ही इस ऑइल कर ना चाहते हैं तो आपको कैस्टर ऑइल की मसाज करनी है इस से आपके बाल लंबे घने मोटे होंगे और यह स्कल्प के Blood flow को बढ़ता है जिससे Hair के ग्रोथ काफी देश से बढ़ती है और आपके Hair का जढ़ना बिल्कुल रोख जाता है या दीग्रोथ करते हैं फिर 30 जो आपको लेनी है वह हमारा सदा बहर की पत्तियां सदा बहर की पत्तियां बहुत जादा फायदेमंद होती है हमारे लेनी आपको जो सदां बाहर की पत्यां लेनी हैं तेहा है यह में पत्यां हैं ne बालों को नेच्रो ब्रैक में इसमें एंटी वेक्टेयर एंटी ऑक्सिजेंट गुण होते हैं जो कि स्केल्प का डेट सर्व कुशन तरीज करें कि बालों को लंबा घना मोटा और मजबूत करते हैं तो आपको करना क्या है इन पत्तियों को बारीक पीस लेना है आप ग्राइ इस इतना पावर फूल होता है फेंट इसके 10 से बारे बूंद अगर आप अपने हेस में अपे कर लेते हैं जड़ में अप्लाइब कर लेते हैं तो आपकी बाल बालों को नेच्छ! म offend बेक बनाता करना है और करके आपको overnight के लिए चोड़ देना है ठीक है पूरी लात लाकर आपको छोड़ेना है सुद्धे आपको अपनी एर वाश करने हैं जो भी शम्पू आप यूज करते हो उससे शएम्पू करने का तरीका मैं आपको बता देती हूं चेंपू जब भी आप करते हो तो आपको एक मग्गे में पानी लेना मैं उसमें एk मग्गी पानी लेना में ऐता है उसमें चेंपू एदो हुआप और एक चमच आप उसमें सिरका एड़ कीजिए ठीक है एड़ करने के बाद उस सैंपू से आपको अपने हेर वाश करने अगर आप चाहते हैं आपका हेर फॉल बिलकुल रुक जाए बाल लंबे घने मौटे हो तो सैंपू करने का सही तरीका यही है अगर आपके पास सिरका न ने मौटे होंगे हेर फॉल कंट्रोल होगा जब भी आप सैंपू करें इसी तरीके से करें अब इस रेमेडी को आपको हफते में तीन बार जरूर अपने बालों में अप्ले करना जिनके बालों की ग्रूथ रूप रूप जीक से नहीं होती है बाल रूखे बेजाने हेर ठाते हैं तो हफते में एक बार भी काफ है जिनके बाल पहले से श्ट्रॉंग है लंबे घने हैं तो वह इस रेमेडी का यूज फ़्टे में एक बार की जो और अच्छे आपके बाल हो जाएंगे अपके हेर सिल्की साइनी तो होंगे चमकदार खूब सूरत होंगे जिस तर रहे हैं गंजेपन की प्रोव्लम में गंजे सर्पे भी बाल होगा देता है इतना पावर्फॉल होती है सदाबाहर की पती है आपको पता बस इसे किस तरीके से यूज करना कैसी उज करना आपको उसे यूज करने का सही तरीका आना चाहिए और अगर फेंड्स आपको मेरी ये वीडियो चीह थे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल नहीं बूलना है चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन क सब्सक्राइब नोटिफिकेशन आपको मिल सकते मैं आपके लिए ऐसे यूज करना कर ला दे रहते हूं अपना वीडियो के में सब्सक्राइब करनें बाबाए थैंक यू